एवरीवन, जैसा कि आपको पता होगा कि रजनीश वर्सेस नेहा की केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये मैंडेट कर दिया था कि कि both the parties husband and wife दोनों को एफिडेविट फाइल करना होता है, जिसमें वो डिस्क्लोज करेंगे अपनी प्रॉपर्टी एंड उनकी लाइबिलिटी से रिगार्डिंग जो भी उनके पास नॉलेज में है, उससे रिगार्डिंग वो सारी चीज़ों को वहाँ पे डिस्क्लोज करेंगे, एफिडेविट फाइल करेंगे। बट क्या आपके माइंड में ये तो क्वेश्चन आया ही होगा, क्योंकि मेरे भी माइंड में क्वेश्चन आया था, बट हाँ मैंने Evidence Act पढ़ा हुआ था तो मुझे पता था, बट आपने अगर नहीं पढ़ा होगा तो आपके माइंड में ये तो क्वेश्चन आ रहा होगा ना कि एक साइड तो हमें पता है क्रिमिनल केस का ये फाउंडेशन होता है क्रिमिनल जूरिस्प्रूडेंस का कि हम एक्यूज्ड पर्सन को कभी भी कंपेल नहीं करते हैं, किसी भी पर्सन को कि हम कंपेल नहीं करते हैं कि वो अपने अगेंस्ट एविडेंस को प्रोड्यूस करे। बट फिर हम यहाँ पे हस्बैंड एंड वाइफ दोनों को कंपेल कर रहे हैं कि वो एफिडेविट फाइल करें जहाँ पे वो डिस्क्लोज करें अपनी प्रॉपर्टी से रिगार्डिंग। क्यों? क्योंकि कोर्ट को नेसेसरी होता है कि जब वो अपने डिस्क्लोजर करेंगे अपनी प्रॉपर्टी को तभी तो उसके अकॉर्डिंगली कोर्ट मेंटेनेंस की अमाउंट को अवॉर्ड करेगी। बट इसके साथ साथ क्रिमिनल जूरिस्प्रूडेंस जो, जो कि फाउंडेशन है कि आप पार्टीज़ को कभी भी कंपेल नहीं करेंगे कि वो अपने अगेंस्ट एविडेंस को प्रोड्यूस करे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसके कुछ एक्सेप्शंस भी हैं और Evidence Act में भी इसका एक बेस है सेक्शन, जो कि ये कोर्ट को ये पावर देती है section 106 of the Evidence Act, जो कि ये पावर देती है कि जब कोई, अ, जब कोई ऐसा नॉलेज है जो कि अनदर पार्टी के ही नॉलेज में है और वो केस का फाउंडेशन है, देन कोर्ट वहाँ पे कंपेल कर सकती है और वो ये डायरेक्ट कर सकती है कि अदर पार्टी वो नॉलेज को प्रोड्यूस करे। तो यहाँ पे सेक्शन 106 की पावर को कोर्ट इन्वोक करती है। क्यों? क्योंकि the income of the one party is not knowledge, is not the knowledge within, within the knowledge of the another party. जो income है वन पार्टी का वो within the knowledge of the another party के नॉलेज में नहीं है, या तो हस्बैंड या या तो हस्बैंड या तो वाइफ, वाइस वर्सा, दोनों को नहीं पता है। तो कोर्ट यहाँ पे सेक्शन 106 की पावर को इन्वोक करती है और इन केस अगर दोनों पार्टी में से किसी पार्टी ने अगर नहीं अपने एफिडेविट फाइल कर रहे हैं और नहीं बता रहे हैं तो क्या होता है ना, section 114 of Evidence Act वहाँ पे कोर्ट ना एडवर्स इन्फ्रेंस ड्रॉन कर लेती है उनके अगेंस्ट कि हाँ ये चीज़ एग्जिस्टेंस में होगी सर्टेन फैक्ट्स, तो अगर वो डिस्क्लोज नहीं करेंगे तो उनके अगेंस्ट भी केस चला जाता है। और सेक्शन 114 जो एडवर्स इन्फ्रेंस की बात करती है वो कोर्ट यहाँ पे इन्फर कर लेती है। इसलिए सेक्शन 106 की पावर को कोर्ट इन्वोक करती है for the disclosure of the assets and liabilities of the parties. I hope आपको इस वीडियो के थ्रू क्लियरिटी मिली हो। और एक और बात मैं बोलूँगी अलॉन्ग विथ, वैसे मैंने इस पर डिटेल वीडियो बना रखी है, जो कोर्ट है ना एफिडेविट से रिलेटेड अपनी पावर को इन्वोक करती है सेक्शन Order ten of the CPC. और एक और आपको चीज़ पता होगा कि कंप्लीट जस्टिस को प्रोवाइड करने के लिए अगर कोर्ट को लगता है ना कि कोई एक्स्ट्रा एविडेंस की नीड है या कोई भी एक्स्ट्रा अगर री एग्जामिनेशंस की नीड है, वैसे section one sixty one sixty five of the Evidence Act ये कोर्ट को एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर देती है। तो ये सेक्शन 165 का भी कोर्ट का पावर है कि वो यहाँ पे एग्जामिन करने का और एग्जामिन करने का या यहाँ पे पार्टीज़ को कंपेल कर सकती है कि वो एफिडेविट को फाइल करें। तो ये सेक्शन 165 पे भी बेस्ड है इंडियन Evidence Act की। तो आपको I hope पता चला हो कि सेक्शन 106 के बारे में, 114 के बारे में और 165 ऑफ the Evidence Act. अगर आपको कुछ और पूछना हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं ट्राई करूँगी कि मैं उसका आंसर दूँ। और मैं आपको एक सजेशन दूँगी कि आप ना रजनेश वर्सेस नेहा को जजमेंट को बहुत अच्छे से पढ़िए, क्योंकि रिसेंटली मैंने एक केस देखा था, केस केस नहीं बोलूँगी, मैंने एक क्वेश्चन देखा था जो कि केस यही आ रखा था, रजनेश वर्सेस नेहा वाला ही केस आ रखा था, हरियाणा जुडिशरी, हरियाणा जुडिशरी या एमपी जुडिशरी में क्वेश्चन आ रखा था कि किस केस में सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्ट किया था कि बोथ दी पार्टीज़ को अपनी डिस्क्लोज करना होगा assets एंड लाइबिलिटीज़ को एफिडेविट के थ्रू। तो रजनीश वर्सेस नेहा के ही केस में ये कोर्ट ने बोला था। और इससे पहले मैं आपको बोलूँगी ना कि कुसुम का केस था एक, Kusum versus state of Delhi, इसमें भी दिल्ली हाई कोर्ट का ये जजमेंट था। उसमें भी दिल्ली हाई कोर्ट ने ये बिल्कुल मैंडेट किया था कि आप अपना डिस्क्लोज करेंगे एफिडेविट के थ्रू। तो डिफरेंट डिफरेंट हाई कोर्ट्स के डिफरेंट डिफरेंट ओपिनियन थे इससे रिगार्डिंग एफिडेविट की फाइल के रिगार्डिंग। बट रजनीश वर्सेस नेहा में कंप्लीट गाइडलाइंस दे दी गई जो कि अब फॉलो करना ही करना है हर हर कोर्ट्स को और हर हाई कोर्ट्स को। बट अगर आप दिल्ली हाई कोर्ट में हैं तो आप ना कुसुम का के जजमेंट्स का आप एक बार एफिडेविट का प्रोसीजर देख लीजिएगा। वैसे मैं ट्राई करूँगी कि मैं ना कुसुम के जजमेंट्स का जो भी कोर्ट ने जो फॉर्मेट प्रोवाइड किया था ना वो मैं किसी वीडियो में आपको दे दूँ या कम्युनिटी बॉक्स में मैं पोस्ट कर दूँगी, क्योंकि मेरा दिल्ली हाई कोर्ट में जब मैंने अपना लिटिगेशन स्टार्ट किया था 2019 में तो फर्स्ट मेंटेनेंस था लिव इन रिलेशनशिप का था, तो उसमें भी ये तो एक अलग टॉपिक हो जाएगा। तो वहाँ पे भी मेंटेनेंस से रिगार्डिंग सारा मैंने एफिडेविट जब देखा तो इस केस का ना वहाँ पे रेफरेंस था, तब मेरे को पता चला कि हाँ ये कुसुम की जजमेंट में ये हेल्ड किया गया था, क्योंकि इससे पहले मुझे एफिडेविट का नहीं पता था कि मेंटेनेंस की प्रोसीडिंग में एफिडेविट फाइल किया जाता है। उस टाइम तो ये जजमेंट नहीं आई थी रजनीश वर्सेस नेहा की, बट दिल्ली हाई कोर्ट की प्रैक्टिस में थी कि आपको एफिडेविट फाइल करना होता है कुसुम Kusum versus state of Delhi का जजमेंट था। दिल्ली का ही था तो दिल्ली हाई कोर्ट ने ही वहाँ पे गाइडलाइंस दिया था कुसुम की जजमेंट में। तो मैं ट्राई करूँगी कि वो फॉर्मेट आपको मैं प्रोवाइड करवा दूँ, एक बार वो भी फॉर्मेट देख लिया, देख लेना कि वो भी फॉलो किया जाएगा। एक आपको नॉलेज के लिए दिल्ली हाई कोर्ट का मैं प्रोवाइड करवा दूँगी। बाकी आप रजनीश वर्सेस नेहा का भी देख सकते हैं फॉर्मेट क्या है, जो कि हर एक हाई कोर्ट को फॉलो फॉलो करना है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप दोनों में से कोई भी प्रोसीजर को देखकर आप अपने अकॉर्डिंगली देख सकते हैं, क्योंकि वैसे तो फॉलो तो अब रजनीश वर्सेस नेहा का ही किया जाता है, बट दिल्ली हाई कोर्ट में अभी भी प्रैक्टिस में है कि वो कुसुम के ही एफिडेविट के जो फॉर्मेट है उसको फॉलो किया जाता है। Thank you so much.